Hello everyone, this is Bushra Khan. Welcome to Samaa podcast. जैसे कि आप जानते हैं कि ईरान ने पाकिस्तान पे हमला किया है, लेकिन पाकिस्तान ने भी भरपूर जवाब दिया है। इसका क्रेडिट किसको जाता है? हमने बहुत शानदार तरीके से रिटेलिएट किया है, इसका क्रेडिट किसी को तो जाता है। इस बारे में मैं जानूंगी। हमारे साथ मौजूद है bureau chief SAMAA TV mister Naeem Hanif. इसके अलावा जब बात करते हैं आ, कल होने वाले इजलास की, जो कि पाक फ़ौज, फ़िज़ाइया और नेवी का होना है, तो हंगामी फ़ैसले मुतवक्के हैं। अब मैं सोचती हूँ कि क्या ऐसा मुमकिन है कि आने वाले इलेक्शंस मुलतवी हो जाए या अपने वक्त पर ही तय पाए? इस बारे में भी जानूंगी। इसके अलावा जब बात करते हैं पंजाब एक्स गवर्नर चौधरी सरवर की, तो उन्होंने ऐलान किया है अलीम खान को सपोर्ट करने का। जी हाँ, अलीम खान को सपोर्ट करने का ऐलान किया है पंजाब एक्स गवर्नर चौधरी सरवर ने। इसके पीछे क्या माजरा है, ये भी जानेंगे। इसके अलावा जब हम बात करते हैं हमारे पाकिस्तानी क्रिकेट टीम की, तो मुझे समझ नहीं आ रही क्या वो लोग सारी की सारी जो टीम है नाश्ता सही नहीं कर रही आजकल, क्या क्या वजह है, क्या मसला है, चल क्या रहा है, इश्यूज क्या है? ऑस्ट्रेलियन सीरीज हारी और अब न्यूजीलैंड सीरीज भी हार गई है, ये चल क्या रहा है, इस बारे में जानते हैं हमारे bureau chief SAMAA TV mister Naeem Hanif से। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप?
वालेकुम सलाम बुशरा।
ठीक है सर?
अल्हम्दुलिल्लाह।
मुझे बताएं, जब हम बात करते हैं ईरान और पाकिस्तान के दरमियान होने वाली क्लैशेस की, ईरान ने पाकिस्तान पे हमला किया, लेकिन obviously I feel very happy about it कि पाकिस्तान ने भरपूर तरीके से जवाब दिया है। इसके पीछे कौन है, क्रेडिट किसको जाता है?
देखें, ये तो hats off to chief of army staff और पाक फ़ौज, उसमें तो कोई आ, दो राय नहीं है और आ, बड़ा बर वक्त फ़ैसला था और आ, इस तरह के जो है वो इन बॉर्डर्स पे फुलझड़ियाँ चलती रहती हैं और उससे पहले भी हमने जवाब दिए, बहुत से वाक़यात हैं।
वंडरफुल, वेरी गुड।
आ, अब फ़र्क सिर्फ़ इतना था कि शायद हमें कोई गलत फहमी थी कि इंडिया और अफ़गानिस्तान की तरह ईरान जो है उससे हमारा जो एक सफारती ताल्लुकात हैं वो बहुत बेहतर हैं और शायद उनमें कभी खलीज ना आए। तो जब ये वाक़या हुआ, पहल उधर से हुई, तो उसके बाद एक कालअदम तंज़ीम सोशल मीडिया के ज़रिए, वो जो एक रवायती सा तरीका है कि जी उन्होंने ज़िम्मेदारी कबूल कर ली और जैश अदल समथिंग कोई तंज़ीम, तो ये बिल्कुल हमारे जो इंटेलिजेंस इदारे हैं उनकी तहकीकात हैं और बर वक्त तहकीकात जिसके नतीजे में आ, हमारे इदारे इस इस नतीजे तक पहुंच पहुंच गए थे कि ये हमला जो है ईरान ने ख़ुद किया है और जानी नुकसान भी हुआ।
जी
तो अब ये है कि जो सफ़ीर थे पाकिस्तान में ईरान के, वो तो ऑलरेडी तेहरान में मौजूद थे, वो तो अपने मुल्क गए हुए थे चंद दिन हॉलीडेज़ पे, तो उनको तो वहीं पैगाम दे दिया गया कि आपको पाकिस्तान आने की ज़रूरत नहीं है। और इसी तरह से जो है वो उन्होंने पाकिस्तानी सफ़ीर को खुदा हाफिज़ कह दिया और साथ ही आज सुबह अर्ली इन द मॉर्निंग जवाब दिया गया उस हमले का और पाकिस्तानी नयाद जो दहशतगर्द छुपे हुए हैं ईरान में पनाह लिए हुए हैं, उनको टारगेट किया गया और उसमें काफ़ी सक्सेस मिली है। और ये मेरी नज़र में कोई ऐसी अनहोनी नहीं है। जो है बिल्कुल अफवाज पाकिस्तान जो है वो चाको चौबंद हैं और बॉर्डर्स पे जो हमारी सूरत हाल है माजी से बहुत बेहतर है और कई सौ किलोमीटर की बाड़ जो है वो अफ़गानिस्तान बॉर्डर पे लग चुकी है। और अब जो है इससे पहले कभी ना कभी जो है वो दूसरे हमसाए की तरफ से जो शरारतें होती थी उसका भी बर वक्त जवाब दिया जाता रहा। तो जहाँ तक बात है कल होने वाले इजलास की, देखिए रूटीन में ये इजलास जो है वो होते रहते हैं और मैं समझता हूँ कि हर वक्त एक हालत इजलास में ही ये तमाम इदारे होते हैं और इनकी कोऑर्डिनेशन जो है ट्वेंटी फोर आवर इनकी कोऑर्डिनेशन जो है आ, वो रहती है।
जी।
और इस तरह की सूरत हाल में ज़ाहिर बात है कि वो एक पेज पे रहे हमेशा और अल्हम्दुलिल्लाह अब भी हैं। बिल्कुल ये इस इजलास के एजेंडे पर भी नहीं है पाकिस्तान के आम इंतखाबात, सिर्फ सिक्योरिटी सूरत हाल का जायज़ा लिया जाएगा और कौमी सलामती के इश्यूज़ जो हैं उनको डिस्कस किया जाएगा। एजेंडे पे मुल्क के अंदर की सूरत हाल और आइंदा इंतखाबात वो नहीं हैं।
जी।
तो आपका जो सवाल है इंतखाबात का जो है वो मुलतवी होना या उसमें किसी तरह की भी ताख़ीर इस वाक़े के वजह से हरगिज़ नहीं है। इंतखाबात जो है वो बर वक्त ही हो रहे हैं। आज जब हम बात कर रहे हैं इस सूरत हाल में अभी तक आठ फरवरी को ही मुनक़द हो रहे हैं एग्जैक्टली, उसमें कोई अबहाम बाकी नहीं है।
ठीक हो गया, मुनक़्क़िद होंगे, ठीक है। हम्म।
इस वक्त जो है बैलेट पेपर जो है वो प्रिंटिंग प्रोसेस में है, जो निशान अलॉट कर दिए गए हैं। यहाँ तक कि अब जो आ, दो रोज़ कबल जो है वो ये प्रोसेस शुरू हो गया था और उसके बाद अब अगर कोई पिटिशन्स जाती हैं ट्रिब्यूनल में या कोर्ट्स में निशानात की अलॉटमेंट के हवाले से या किसी भी हवाले से, तो वो मुस्तरद कर दी जाएंगी, उन्हें जो है वो अकोमोडेट नहीं किया जाएगा।
जी।
जिसकी सबसे बड़ी रीज़न ये है कि इस वक्त बैलेट पेपर जो है वो प्रिंटिंग प्रोसेस में है, प्रिंटिंग का आगाज़ हो चुका है, करोड़ों की तादाद में ज़ाहिर है बैलेट पेपर छपना है। तो अब जो है आ, मेरे ख्याल में आ, दो वीक मुश्किल से आ, रह गए हैं। और वो जो हम कहते थे कि इलेक्शन का माहौल नहीं है, तो इलेक्शन का माहौल बनना भी शुरू हो गया है। जब आप लाहौर की सड़कों पे निकलते हैं, जब आप दूसरे इलाकों में जाते हैं तो कैंपेन्स जो है आपको नज़र आना शुरू हो गई हैं। एक वो जो जगमग होती है, दफातर खुलना शुरू हो गए हैं।
वो एक वलवला और जोश, हाँ जी।
हाँ, ये ज़रूर है कि इससे पहले आ, ये जो तमाम तर सरगर्मियाँ हैं ये तकरीबन कोई तीन माह पहले से शुरू हो जाती थी। आ, इस दफ़ा जिस तरह का इंतखाब होने जा रहा है तो उसमें यह है कि अब वो सरगर्मियाँ शुरू हो चुकी हैं। असल में एक गैर यकीनी की सूरत हाल तो रही, तो ज़ाहिर है कि इन सरगर्मियों के लिए भी एक बहुत जो है आपको एक इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है, इसके अखराजात होते हैं। तो मैं यहाँ तक कि नून लीग की भी अगर बात करूँ तो उनके यहाँ भी जिस भी कैंडिडेट से हमारी बात होती थी तो वो एक कन्फ्यूजन की सी सूरत हाल थी कि आ, हम जो है ना किस कैंपेन को अभी शुरू करते हैं, आ, वो वेस्टेज ऑफ मनी में ना चला जाए और अब वक्त का ज़िया, पैसे का ज़िया।
जी।
लेकिन अब वो अब हम सारे वो ख़त्म हो गए हैं।
बिल्कुल।
अब वो जो एक बादल थे धुंध के, वैसे तो धुंध छाई हुई है यहाँ पे फोग, लेकिन वो इलेक्शन पर से जो एक गैर यकीनी के और धुंध के बादल थे वो छट गए हैं और एक इंतखाबी स्काई जो है वो क्लियर नज़र आना शुरू हो गया है और वो आठ फरवरी ही है, आठ फरवरी ही है।
ख़त्म हो गया। हाँ जी। हट गए हैं, हाँ। अच्छी बात है, बिल्कुल, हाँ जी।
तो इंतखाबात बिल्कुल हो रहे हैं। वो मैंने आपको बताया कि ये बिल्कुल सलूट है पाक फ़ौज को और ये एक बड़ा इत्मीनान है पाकिस्तानी कौम के लिए कि हमारे अफवाज पाकिस्तान और हमारे इदारे किस हद तक मुतहर्रिक हैं और जाग रहे हैं, सो नहीं रहे, और उनकी वजह से हम जो हैं एक सुकून की नींद सो सकते हैं, सुख का सांस ले सकते हैं और एक आज़ाद फ़िज़ा में हम सांस ले सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल ठीक बात की आपने, बिल्कुल ठीक बात की, हाँ जी। बिल्कुल, मतलब hats off to Pakistan army, मतलब दे हैव शोन कि हाउ स्ट्रॉन्ग वी आर, मतलब this is amazing.
exactly एग्जैक्टली।
Moving on forward, जब हम बात करते हैं हमारे पंजाब एक्स गवर्नर चौधरी सरवर की, उन्होंने अलीम खान को सपोर्ट करने का ऐलान किया, फैसला भी नहीं, ऐलान किया है, मतलब दैट्स डन, एग्जीक्यूट है उनकी तरफ से, उन्होंने कर लिया अब अपने माइंड में। तो ये क्या माजरा है?
चौधरी सरवर साहब जो है ना इस वक्त मेरा चूँकि उन उनसे बड़ा एक एहतराम का रिश्ता है, देरीना ताल्लुक़ भी है, वो इस वक्त ना पाकिस्तान की सियासत के ए बी डिविलियर बने हुए हैं। आपने कभी ए बी डिविलियर की शॉट्स अगर देखे ना तो कोई समझ नहीं आती वो किधर शॉट मार देंगे, और वो ऐसे ऐसे एंगल से शॉट्स छक्के मारे हैं ए बी डिविलियर ने कि वो ना बॉलर को समझ आ रही होती है कि किधर शॉट खेल दिया और ना फील्डर को समझ आ रही होती है और ना ही सामने वाली टीम को समझ आ रही। इस तरह के शॉट्स जो हैं चौधरी सरवर साहब इस वक्त खेल रहे हैं। अब वो क्या कर रहे हैं, उन्होंने अब्दुल अलीम खान साहब की सपोर्ट का ऐलान कर दिया है हल्का N A one one seven में शाहदरा से, P P one one four nine में अब्दुल अलीम खान को सपोर्ट कर रहे हैं वो। हल्का N A one two seven Lahore में वो बिलावल भुट्टो जरदारी को सपोर्ट कर रहे हैं। ठीक है, अब बिलावल भुट्टो जरदारी ने वहाँ उनको कन्विंस कर लिया, मना लिया, वहाँ वो बिलावल भुट्टो को सपोर्ट करेंगे, वन वन सेवन में वो अब्दुल अलीम खान साहब को सपोर्ट करेंगे और गुजरात के दोनों जो हलके हैं वहाँ वो चौधरी शाफे और चौधरी सालिक हुसैन के लिए भी वोट मांगेंगे ग्राउंड पे जाके। ये मेरी खुद बात हुई उनसे, मैंने भी ताज़ा तरीन उनके साथ इंटरव्यू भी किया और काफ़ी अरसे के बाद मीडिया अपीयरेंस भी हुई है उनकी। तो आ, नहीं, इसको बैलेंस नहीं कहते इसको।
मतलब उस बैलेंस तरीके से
मैंने उनसे ये बात की, वो आ, जमाती पॉलिटिक्स से बालातर होके वो एक ज़ाती पसंद और नापसंद पे जाके और एक ज़ाती दोस्तियाँ और जो है ना अपने मनपसंद जो लीडर्स हैं उनको उन्होंने सपोर्ट करने का फ़ैसला किया इस इलेक्शन में।
उनके साथ लगे हुए हैं, ठीक है,
हाँ, अलबत्ता ये है पहले वो कोई बड़ा डिसीजन लेने जा रहे थे इलेक्शन से पहले, लेकिन अब शायद कुछ जो उनके अहबाब हैं करीबी, उनके मशवरे के बाद अब वो ये फ़ैसला या ये ऐलान इलेक्शन के फ़ौरन बात करेंगे। मगर इस वक्त की सूरत हाल ये है कि उन्होंने ये फ़ैसला किया है कि वो किसी एक जमात की सियासत नहीं करेंगे। वो जिस जमात में उन्हें कोई बेहतर लीडरशिप नज़र आती है, कोई डिलीवर करने वाला, हाँ एक उनके अंदर जो है, मैंने शुरू से देखिए गवर्नर का ओहदा जो है वो एक एजाज़ी ओहदा है, कोई इख्तियार गवर्नर के पास नहीं होता।
गुड है, सही है, हाँ जी।
बड़े गवर्नर हमने देखे यहाँ पे, वो फ़ोटो सेशन सिर्फ होता था सारा दिन गवर्नर हाउस में और कोई ऐसी सरगर्मियाँ नहीं। लेकिन गवर्नर पंजाब होते हुए पीटीआई के दौर में और नून लीग के दौर में चौधरी सरवर साहब को मैंने ओवरसीज़ के लिए काम करते हुए देखा। उसके अलावा वो मुख्तलिफ़ शोबों में, उन्होंने एजुकेशन के शोबे में और उसके अलावा उन्होंने मुख्तलिफ़ बैकवर्ड एरियाज़ में जाके वो वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट का जो उनका पूरा प्लान था और वो और उनकी मिसेस जो हैं उन्होंने बड़ा काम किया मिसेस सरवर ने।
मैंने विटनेस किया है, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, नहीं उन्होंने बहुत काम किया, हाँ जी,
तो उनको असल में आ, ये जो उनके अंदर एक खिदमत खल्क का जो जज्बा है वो असल में इस तरह की लीडरशिप चाहते हैं जो डिलीवर कर सके, ना कि एक बोझ बने उस पार्टी के ऊपर।
बिल्कुल, हाँ जी,
एक सीट आपने निकाल ली और आपकी हैसियत सिर्फ इतनी रह गई कि आपने किसी को एक्सटेंशन देनी तो एक वोट देना है, आपने किसी बिल के लिए एक वोट दे देना है, अदरवाइज़ आप जो है ना बिल्कुल बोझ हैं ईवान पे भी और आ, आ, मुल्क पे भी। तो उन लोगों को जो है चौधरी सरवर का जो नज़रिया मैंने देखा है कि उन लोगों को आगे आना चाहिए, उन लोगों को कॉन्टेस्ट करना चाहिए, उन लोगों को पॉलिटिक्स करनी चाहिए जो डिलीवर कर सकें। तो अब्दुल अलीम खान से वो आज नहीं, वो उस दौर से कन्विंस्ड हैं।
सही फैसला है, मुझे तो ये लगता है।
मैं बताता हूँ आपको कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में चौधरी सरवर जो हैं वो पहले रहनुमा थे जिन्होंने अब्दुल अलीम खान का हाथ पकड़ के खड़ा किया कि वज़ीर आला पंजाब अब्दुल अलीम खान को होना चाहिए। ये Imran Khan front of prime minister जो हैं उस वक्त के बानी चेयरमैन, उनके सामने ये बात की उन्होंने कि अब्दुल अलीम खान को, अच्छा जहांगीर खान तरीन भी इस सपोर्ट में थे उस वक्त।
जी।
हाँ अलबत्ता उस वक्त इतनी डर्टी पॉलिटिक्स हुई कि चौधरी सरवर को नीचे पीपी में इलेक्शन नहीं लड़ने दिया गया 2018 में, वो एक थ्रेट थे कि ये सीएम के कैंडिडेट हो सकते हैं। शाह महमूद कुरैशी एनए का इलेक्शन जीत रहे हैं और एक नए लड़के से, नौमौलूद पॉलिटिशियन सलमान नईम से उन्हें नीचे पीपी में इलेक्शन हरा दिया जाता है कि शाह महमूद भी एक तगड़ा कैंडिडेट हो सकता है वजारत आला के लिए, उनको भी हटा दिया गया। अब्दुल अलीम खान जो हैं, जब जहांगीर खान तरीन जो हैं उनको डिस्qualify करवा दिया गया और आखिरी जो थ्रेट था वो अब्दुल अलीम खान था वजारत आला पंजाब के हवाले से, तो उनको बनी गाला से गो अहेड दिया गया कि आप जाके तैयारी कर दें, अपनी शेरवानी निकालें, उसको ड्राई क्लीन करवाएं और आप वज़ीर आला पंजाब हैं हमारे। और अभी वो इस बनी गाला से भेरा नहीं पहुंचे थे तो उन्हें नैब लाहौर से कॉल चली गई थी कि सुबह आप पेश हों, और उसके बाद उन्होंने तकरीबन नौ दस माह जेल काटी। तो ये जो सारा माजरा है उसमें चौधरी सरवर और अब्दुल अलीम खान, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर एक धड़ा था, एक ग्रुप था। तो उन्होंने देखा कि वो किस तरह से परफॉर्म किया थ्रू आउट सारी तहरीक में। ये होता रहा बुशरा, जो अक्सर हम जो है बात करते हैं कि, और आज यही सारी एक आपके जो आ, वो फैसले थे जो शायद आपके बस में नहीं थे, आप मजबूर थे किसी वजह से, और मजबूरी के आलम में आपने बहुत से अपने साथी खोए, और वो आगाज़ था, वो सफ़र था बनी गाला से अडयाला का। इन फैसलों ने आज आपको बनी गाला से अडयाला पहुंचा दिया। ये वो फैसले थे। आप थोड़ा पीछे जाके सोचिए, अगर उस्मान बुज़दार की जगह अब्दुल अलीम खान, चौधरी मोहम्मद सरवर, इवन शाह महमूद कुरैशी जैसे सोच और इस तरह का कोई आ, लीडर जो है वो पंजाब को लीड करता तो ना पंजाब की ये हालत होती, ना पाकिस्तान की ये हालत होती, ना पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये हालत होती। इतना सा माजरा। तो अब जो है सूरत हाल ये है कि चूँकि वो एक सारा सारी स्ट्रगल और वो एक सारा जो आ, मामला था उसमें ये दोनों साथ रहे और उसी वजह से ख़ुद चौधरी सरवर साहब ने राब्ता किया अब्दुल अलीम खान साहब से और उन्होंने उन्हें मदऊ किया शायान शान, और उसमें जो मेरी इतला है कि हल्का एन ए वन वन सेवन के जो लोग हैं, और इस वक्त भी वो तकरीब जारी है, बड़ी बहुत बड़ी तादाद में वहाँ के जो रिनाउंड रहनुमा हैं।
वो मौजूद हैं और उन्होंने मुत्तफ़िका तौर पर अब्दुल अलीम ख़ान की हमायत का ऐलान किया है। इसी तरह से चौधरी सरवर जो हैं उन्होंने बिलावल भुट्टो ज़रदारी की सपोर्ट का ऐलान किया। अच्छा, मैंने उनसे सवाल किया कि सपोर्ट और शमूलियत में क्या फ़र्क होता है। मैं कहा हमें तो जाहिल से लोग हैं, समझ नहीं आती कि ये दोनों में क्या फ़र्क होता है। तो उन्होंने कहा कि मैंने ये भी उनसे सवाल किया कि क्या बिलावल भुट्टो ज़रदारी को प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान देखना चाहते हैं? तो उन्होंने कहा मैं बिल्कुल देखना चाहता हूँ। तो इसी तरह से वो अब्दुल अलीम ख़ान को वज़ीर आला पंजाब भी देखना चाहते हैं चौधरी मोहम्मद सरवर। तो बड़े जानदीदा सियासतदान हैं, वो वेस्ट की सियासत भी करते हैं, उन्होंने की माजी में। अब उनके साहबजादे अंस जो हैं वो वहाँ से कॉन्टेस्ट करते हैं, स्कॉटलैंड की पॉलिटिक्स करते हैं और उन्होंने पाकिस्तान में भी सियासत की, दो मरतबा गवर्नर भी रहे और उनका जो आगाज़ है सियासी करियर का वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से ही है। वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के साथ भी उन्होंने काम किया, बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के साथ भी उन्होंने काम किया और उसके बाद फिर नून लीग में भी ज़ाहिर बात है कि काफ़ी वक्त गुजारा उन्होंने, फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनको जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का छोड़ने का मामला ये किसी दिन फिर डिस्कस करेंगे, वो भी बड़ी ज़बरदस्त कहानी है।
नहीं, वो डिस्कस करेंगे हम ज़रूर इंशाअल्लाह।
वो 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 आपको मैं सुनाऊंगा कहानी, बड़ी मज़े की कहानी है।
हम्म
तो उन्हें एक दस्तखत करने के लिए कहा गया इस्लामाबाद बुला के प्राइम मिनिस्टर हाउस कि आप इस समरी पे दस्तखत कर दें, उन्होंने नहीं किए, अड़ गए और आपकी ज़ुबान में अड़ गए। तो कहने का मकसद है कि इस मामले में भी थोड़ा एक प्रिंसिपली जो स्टैंड है वो लेते हुए भी हमने देखा उनको। तो ये सूरत हाल है। बहरहाल अल्लाह करे कि आठ फरवरी को खैर खैरियत से इलेक्शन हो जाएँ और जो लोग इलेक्ट हों वो वाकई में आ, मुल्क और कौम की खिदमत कर पाएँ।
ज़रूर ज़रूर, बिल्कुल बिल्कुल। आ, मुझे ये बताएं, मेरा एक लास्ट क्वेश्चन है आपसे, हमारी जो पाकिस्तानी क्रिकेट टीम है, क्या परफॉर्मेंस में क्या प्रॉब्लम है, मुझे समझ नहीं आ रही, क्या चीज़ लैक कर रही है? ऑस्ट्रेलियन सीरीज़, न्यूजीलैंड सीरीज़ दोनों हार गए।
चेयरमैन पीसीबी का जिक्र करना पड़ेगा यहाँ पे, लेकिन ना मैं करना नहीं चाहता, मेरे पर जलते हैं, उनका जिक्र नहीं करना चाहता मैं, उनका जिक्र मैं करना नहीं चाहता।
मैं चाहती हूँ कि एक जेन्युइन रूट कॉज क्या है, इशू क्या है?
देखिए बात इशू ये आज का नहीं है, ये वर्ल्ड कप में जो कुछ हुआ बोर्ड के अंदर और टीम के साथ जब वो इंडिया के दौरे पे थी, वो जो एपिसोड हुए और इंजमामुल हक जो हैं वो चीफ सेलेक्टर थे और उनका जो स्कैंडल, अच्छा वो कहाँ है, वो इन्वेस्टिगेशन कहाँ पहुँची है, ज़रा आप बता दें मुझे, आप तो सारा दिन जो है वो इंटरव्यूज़ करती हैं, पॉडकास्ट, कहाँ है वो इन्वेस्टिगेशन, कहाँ हो गई वो, ढूंढो उसको, कहाँ चली गई।
हम्म कहीं पे भी नहीं हो रही, कोई भी नहीं, वो रैप अप हो गई है, वो इधर उधर हो गई, रफा दफा। हम्म
आपने एक शोशा छोड़ा, आपने एक यूट्यूबर से स्टोरी ब्रेक करवाई, उसके बाद आप नेशनल मीडिया के ऊपर और आपने जो है ना वो उन्हें उनसे रिज़ाइन ले लिया और रिज़ाइन लेने के बाद आपने इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ किया, सिर्फ आगाज़ किया आपने, उसके बाद वो कहीं टोकरी में चलेगी रद्दी की। तो ये मामला तब से चल रहा है। असल में टीम के अंदर बिल्कुल यूनिटी नहीं है, टीम जो है वो धड़ों का शिकार है इस वक्त। आपने शाहीन अफरीदी को कैप्टन बना दिया, आपने बाबर आजम से कप्तानी ले ली, उधर आपने शान मसूद को ऑस्ट्रेलिया की सीरीज़ में टेस्ट सीरीज़ का कप्तान बना के भेज दिया, वहाँ भी वाइट वॉश हुआ आपको, आपको इधर भी आप वाइट वॉश के करीब हैं, तीन मैचेस आप पहले हार गए, अब पता नहीं चौथा कल है या परसों है, तो सीरीज़ तो आप ये भी हार गए। और लग रहा है कि कोई बी टीम खेल रही है न्यूजीलैंड से और कोई सी टीम खेल के आई है ऑस्ट्रेलिया के साथ। टीम सिलेक्शन और उसके बाद टीम का जो मोराल है वो इतना डाउन है, इतना डाउन है कि उस, उनको कोई वन यूनिट बनाने की एफर्ट नज़र नहीं आ रही, कोई कोशिश नज़र नहीं आ रही। और अब ये बड़ी टीमों से आप दोनों सीरीज़, बड़ी सीरीज़ हारने के बाद अब आप इंतज़ार करेंगे किसी छोटी टीम के साथ सीरीज़ का जिसमें आप अपनी परफॉर्मेंस दिखाएंगे। ये आपके हालात हैं। और देखिए कि अभी ऑस्ट्रेलिया टूर शुरू नहीं हुआ था तो उसके नताइज जो है वो सोशल मीडिया पे आना शुरू हो गए थे कि वाइट वॉश होगा, क्लीन स्वीप होगा, ऑस्ट्रेलिया करेगा।
और वही हुआ।
न्यूजीलैंड सीरीज़ अभी शुरू नहीं हुई तो पाँच ज़ीरो की आवाज़ आना शुरू हो गई या चार एक की आवाज़ आना शुरू हो गई कि आप चार हारेंगे, शायद आखिरी एक जीत जाएं जिसका कोई फ़ायदा नहीं, या पाँच के पाँच आप हारेंगे। तो इस वक्त पाकिस्तान की जो बेस्ट टीम है, और आपके प्लेयर्स की रेटिंग आप देख लें, टीम की रेटिंग देख लें, आ, इस वक्त आपकी टीम मुझे नहीं लगता कि आप पाँचवें पे है, छठे पे है टेस्ट में, आप ओडीआई में मेरे ख्याल में चार पाँच पे होंगे, अभी छः पे चले गए होंगे। आपका कोई प्लेयर इस वक्त जो है मेरा नहीं ख्याल टॉप टेन में शामिल हो। और कहाँ आपकी जो नंबर वन पोजीशन थी वो बाबर आजम से कुछ छीन ही नहीं सकता था साल साल, और आज वही बाबर आजम जो है वो पूरे टेस्ट में फ्लॉप रहा है। अभी जो है आप इधर आ जाते हैं, अगर वो पचास करता भी है और इतने बॉल खेल के बाबर आजम पचास कर रहा है कि टी ट्वेंटी में उसका पचास किसी काम का ही नहीं है। ये सुनील गावस्कर की सेंचुरियों वाले पचास कर रहा है कि जिसका टीम को कभी फ़ायदा नहीं हुआ। तो इस तरह की सूरत हाल से दो चार कर दिया आपने, सिर्फ अपने फैसलों से, अपनी अना से, अपनी ज़िद से।
You're right.
और जो है ना
इमेच्योरिटी है बहुत ज़्यादा, कोई वाइज डिसीजंस नहीं है,
एग्जैक्टली हॉकी की सूरत हाल पहले आपके सामने है। हॉकी से तो कोई खैर की खबर आने का आप सोचें ही ना। ये लास्ट हॉकी वर्ल्ड कप पे जब टीम जा रही थी, मैं आपको वाक़या सुना देता हूँ। ओलंपियन है तौकीर डार साहब, उनका मुझे फ़ोन आया, उन्होंने कहा कि आप सोचिए कि टीम के पास जाने के लिए अभी यूनिफॉर्म नहीं है और टिकट्स का भी इशू चल रहा था उस वक्त। तो मैंने उस वक्त गवर्नर पंजाब चौधरी मोहम्मद सरवर साहब को फ़ोन किया, तो मैंने कहा कि टीम जो है ना इस वक्त हॉकी फेडरेशन की ये सूरत हाल है। तो मैं तौकीर डार साहब के साथ टीम लेके गवर्नर हाउस गया और चौधरी सरवर साहब से रिक्वेस्ट की।
टेरिबल,
तो मेरा ख्याल है कि शायद को पचास लाख की उन्होंने कहीं से ग्रांट कह लें, डोनेशन कह लें, वो करके दिया। ये हॉकी की सूरत हाल है आपकी, प्रायोरिटी नहीं है ना आपकी। आप मुल्क का फ़नून लतीफ़ा देख लें, आप यहाँ पे स्पोर्ट्स देख लें, कोई है ही नहीं कोई इधर तो फिर आपने वो जो है ना कहीं झूठी सच्ची मिनिस्ट्री, मैं आपसे अभी पूछूं कि वफाक में स्पोर्ट्स की मिनिस्ट्री किसके पास है, तो मेरा नहीं ख्याल कि आ, आप आपको कोई नाम ज़हन में, और मेरे ज़हन में भी नहीं है कि गुज़िश्ता पाँच साल से वफाक में स्पोर्ट्स का कलमदान जो है वो किसी के पास था।
कोई प्रायोरिटी नहीं रखी हुई इन्होंने कहीं पे भी नहीं। क्या हाल है मुल्क का। नहीं मुझे नहीं पता,
अच्छा, अगर होगा भी फ़र्ज़ करें तो वो इतना गैर फ़आल होगा कि हमें नाम भी ज़हन में नहीं आ रहा इस वक्त।
हाईलाइटेड ही नहीं है। हाँ नहीं, हाईलाइटेड ही नहीं है ये डिपार्टमेंट,
अच्छा, इसी तरह से मैं आपसे सवाल करता हूं कि पिछले पाँच दस पंद्रह साल में वफाक में फ़नून लतीफ़ा कल्चर मिनिस्ट्री किसके पास थी? मेरा नहीं ख्याल आप मुझे बता पाएंगी। ना ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की प्रायोरिटी रही, ना ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की प्रायोरिटी रही, ना ये मुस्लिम लीग नून की प्रायोरिटी रही।
कभी आए नहीं फ्रंट पे, कोई काम किया हो।
और अगर आप कभी दे भी दें किसी को कलमदान, तो आप किसी वडेरे को, किसी जागीरदार को वो कलमदान देते हैं हमेशा से, जिसको ना फ़नून लतीफ़ा की अलिबे का पता है, ना उसको स्पोर्ट्स की अलिबे का पता है, ना उसको पता है कि क्रिकेट का बैट जो है वो किस लकड़ी से बनता है। तो ऐसे शख्स को आप सौंप देते हैं। आप हमसाया मुल्क की बात करते हैं, आपको बड़ा शौक़ है उनका मुकाबला करने की।
हम्म
आज उनकी स्पोर्ट्स कहाँ पे है, आज जो है बॉलीवुड कहाँ पे है? वहाँ पे बॉलीवुड एक इंडस्ट्री है, आपको पता है बॉलीवुड एक इंडस्ट्री है, और वहाँ पे दो चार करोड़ नहीं, दो तीन अरब का भी प्रोजेक्ट करना है तो आपको कर्जे भी मिलते हैं, आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया सपोर्ट भी करती है।
रेवेन्यू जनरेट
और यही वजह है कि पूरी दुनिया में वो फिल्म जो है वो आपको कमा के दे रही है। आप उनकी स्पोर्ट्स पे आ जाएं, उनकी क्रिकेट पे आ जाएं, वहाँ पे हॉकी लीग्स हो रही हैं, वहाँ पे आप अभी जो ओलंपिक्स हुई हैं और जो एथलीट्स अभी उनके सामने आए हैं, आप कोई भी खेल ले लें उसमें वो इतना आगे जा चुके हैं।
राइट।
मैं बात नहीं करता आईटी की, मैं बात नहीं करता उनकी इकॉनमी की, मैं तो ये दो शोबों की बात कर रहा हूँ, सिर्फ दो शोबों की।
हम्म
और ये दो शोबे जो हैं उनका फेस है पूरी दुनिया में।
दो शोबे पूरी दुनिया में हमसाया मुल्क का फेस बन चुके हैं।
बिल्कुल।
अब यहाँ पे ये सूरत हाल है। ये वजह है कि यहाँ पे जो है वो आपको आए रोज़ जो है स्कूल्स और कॉलेज की सतह पे मंशियात के स्कैंडल्स और नई नस्ल जो है वो, जब नई नस्ल को आप खेल से दूर कर देंगे, जब आप उन, उसको स्पोर्ट्स से दूर कर देंगे, तो फिर वो इस तरह की जो सरगर्मियाँ उसमें मुलव्वस होगी।
ज़्यादा हिस्सा लेंगी, ज़्यादा इन्वॉल्व होंगी।
जी।
ज़ाहिर है, आप बिल्कुल ठीक बात कर रहे हैं। सेकंड योर ओपिनियन। साथ वाला हमसाया मुल्क हमसे कितना आगे चला गया है। यहाँ पे हमारे पास सब कुछ है लेकिन हम उसको यूटिलाइज ही नहीं कर रहे। Well, thank you for casting light on such important issues जिन पे कोई और ध्यान ही नहीं दे रहा। और मेरी uh, दुआ ही है कि आने वाले इलेक्शंस के बाद जो हुकूमत uh, जब हुकूमत बने और जो भी सियासी जमात जीते वो इन पे तो प्लीज़ ध्यान ज़रूर दें, क्योंकि ये भी हिस्सा है पाकिस्तान की बेहतरी के लिए। Anyways, thank you sir for being here. Thank you and thank you guys for watching us today. Just let us know in feedback session if you guys want to know anything which is more um, important or connected and relevant to elections. Whereas um, I take your leave and I'll be uh, catching up with you guys in the next episode. Bye bye.